Punjab Kings versus Mumbai Indians के बीच खेला गया IPL 2023 का सबसे रोमांचक मुकाबला, जहां पर इस इकतीसवें मुकाबले में तेरह रन से पंजाब किंग्स की टीम जीतती नजर आई और मुंबई इंडियंस की टीम जिनकी लगातार जीत की रथ बरकरार थी उस रथ को रोकती नजर आई और साथ ही साथ पंजाब किंग्स के गेंदबाज अर्शदीप सिंह इस मुकाबले में चमकते नजर आए, जिस लिहाज से गेंदबाजी करी। लेकिन Suryakumar Yadav के बल्ले से जो रनों की तूफान आया, Rohit Sharma ने जो ताबड़तोड़ पारी खेली, साथ ही साथ कप्तान सैम करन ने जो पारी खेली, हरप्रीत सिंह भाटिया और साथ ही साथ Arjun Tendulkar के एक ओवर में उनतीस रन आना, बहुत कुछ इस मुकाबले में घटता नजर आया। और जिस तरीके से इस मुकाबले में जीत मिली आखिर में पंजाब किंग्स को, ये पूरा क्रिकेट जगत देखकर हैरान है, क्योंकि ये बहुत हाई स्कोरिंग मुकाबला था। दो सौ चालीस गेंद टोटल होती नजर आई, यानी एक सौ बीस एक तरफ से, एक सौ बीस एक तरफ से, और टोटल चार सौ पंद्रह रन बनते नजर आए। इस दौरान हमने देखा चौदह विकेट गिरती नजर आई टोटल। तो ये हाई स्कोरिंग मुकाबला नहीं था तो और क्या ही था। इसको देखकर हर कोई फैंस लास्ट में खड़े होकर अपनी सीट पर ताली बजा रहा था। सामने बड़े से बड़े सेलिब्रिटी बैठे थे, सबको यहां पर कहीं ना कहीं आश्चर्यचकित था कि कैसे मुंबई इंडियंस की टीम में मुकाबला हार गई, जो कि एक समय पर Tim David और Suryakumar Yadav की बल्लेबाजी को देखकर लग रहा था कि यह मुकाबला आसानी से जीत जाएगी। लेकिन remember the name Arshdeep Singh, ये वो खिलाड़ी है जिसने सभी को हैरान कर रखा अपनी गेंदबाजी से। मुकाबले में दो विकेट गिराई आखिरी के ओवर में और दोनों स्टंप तोड़ दी। मतलब स्टंप तोड़ना अपने आप में बहुत बड़ा, समझ लीजिए कितनी रफ्तार से वो गेंद थी, मिडिल स्टंप उखाड़ देना। तो अर्शदीप सिंह की तारीफ हर तरफ हो रही है। चलिए पूरे मुकाबले की जानकारी देते हैं, क्या कुछ मैदान पर घटा, कैसे पंजाब ने दो सौ चौदह बनाए और मुंबई दो सौ एक तक तो पहुंची लेकिन जीत तक नहीं पहुंची। उससे पहले सारी जानकारी दें। अगर आप चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पा सकें। वानखेड़े स्टेडियम के मैदान पर यह मुकाबला हो रहा था, मुंबई इंडियंस का होम ग्राउंड, जहां पर मुंबई इंडियंस ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय किया। एमआई की प्लेइंग इलेवन थी Rohit Sharma, Ishan Kishan, Cameron Green, Suryakumar Yadav, Tim David, Tilak Varma, Arjun Tendulkar, Hrithik Shokeen, Jofra Archer, Piyush Chawla, Jason Behrendorff. तो ये शानदार प्लेइंग इलेवन थी और एमआई ने इंपैक्ट प्लेयर के रूप में नेहाल वधेरा को उतारा था। पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन थी Atharva Taide, Prabhsimran Singh, Matthew Short, Liam Livingstone, Sam Curran, Jitesh Sharma, Harpreet Singh Bhatia, Shahrukh Khan, Harpreet Brar, Rahul Chahar और अर्शदीप सिंह यहां पर हमें पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन में देखने को मिले। शानदार इनकी कहीं ना कहीं प्लेइंग इलेवन नजर आ रही थी, लेकिन जिस अंदाज में यहां पर गेंदबाजी होती नजर आई वो बहुत ही काबिल तारीफ थी पंजाब किंग्स के लिए। साथ ही साथ आप बात करें मुकाबले की, किस तरीके से मुकाबला चला। पंजाब किंग्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ चौदह रन आठ विकेट के नुकसान पर बनाए, जिसमें मैथ्यू शॉर्ट ने दस गेंद में ग्यारह बनाए थे। प्रभसिमरन सिंह ने सत्रह गेंद में सिर्फ छब्बीस रन बनाए थे। प्रभसिमरन सिंह का विकेट Arjun Tendulkar ने एलबीडब्ल्यू करके चलता लिया था, दो छक्के एक चौका मारा था प्रभसिमरन ने। चावला ने कैच पकड़ी थी मैथ्यू शॉर्ट की, Cameron Green ने विकेट लिया था। अथर्वा टेड़े का विकेट चावला ने लिया था। उसके उसी ओवर में हमने देखा किस तरीके से हरप्रीत सिंह भी आउट होते नजर आए थे। यहां पर लियाम लिविंगस्टन आउट होते नजर आए थे, माफ कीजिएगा, लेकिन वो शानदार ओवर था क्योंकि दो विकेट मिली। लियाम लिविंगस्टन 12 गेंद में 10 रन बनाकर, अथर्वा तेड़े 17 गेंद में उनतीस रन बनाकर आउट हुए। शुरुआत अच्छी थी, ज्यादा भी अच्छी नहीं थी, लेकिन 10 ओवर के अंदर 80-85 रन बन गए थे यहां पर पंजाब किंग्स के। इसके बाद आखिरी के 10 ओवर में हरप्रीत सिंह भाटिया और सैम करन और साथ ही साथ जितेश शर्मा के बल्ले से रनों का तूफान आया, जहां हरप्रीत सिंह भाटिया ने अट्ठाईस गेंद में इकतालीस रन बनाए। Arjun Tendulkar के एक ओवर में सैम करन और हरप्रीत सिंह भाटिया ने मिलकर इकतीस रन बटोरे। उसमें एक नो बॉल भी थी, लगातार चौके छक्कों की बरसात थी, जिसके दम पर उसके बाद अगला ओवर दिया ही नहीं गया Arjun Tendulkar को। कॉन्फिडेंस पूरा गिर चुका था, इससे पहले विकेट ली थी, कॉन्फिडेंस हाई था, लेकिन फिर जब चौके छक्के पड़े तो कॉन्फिडेंस गिर गया और अगला ओवर दिया ही नहीं गया। हरप्रीत सिंह भाटिया ने अट्ठाईस गेंद में इकतालीस रन बनाए, चार चौके दो छक्के इस पारी में थे। सैम करन ने उनतीस गेंद में पचपन रन की एक कप्तानी पारी खेली, पांच चौके चार छक्के इस पारी में थे। जितेश शर्मा ने सात गेंद में पच्चीस रन चार छक्कों की बदौलत से यहां पर पारी खेली। जेसन बेरेंडॉर्फ ने इनका विकेट चटकाया था, लेकिन तब तक चार छक्के लग चुके थे, अपना काम जितेश शर्मा कर चुके थे। Arjun Tendulkar ने तीन ओवर में अड़तालीस रन लुटाकर एक विकेट चटकाए, तो जेसन बेरेंडॉर्फ ने तीन ओवर में इकतालीस रन देकर एक विकेट चटकाई। Cameron Green ने चार ओवर में इकतालीस रन देकर दो विकेट चटकाई और Jofra Archer ने चार ओवर में बयालीस रन देकर एक विकेट चटकाई, तो Piyush Chawla ने तीन ओवर में पंद्रह रन देकर दो विकेट चटकाते नजर आए। वहीं बात करें मुंबई इंडियंस के रन चेस की, जब दो सौ पंद्रह रन चेस करने के लिए उतरी मुंबई इंडियंस की टीम, तो सामने थे कप्तान रोहित शर्मा और उनके साथ थे Ishan Kishan. दोनों ही विस्फोटक बल्लेबाज, दोनों की काबिलियत पर कोई शक नहीं है, लेकिन यहां पर जिस अंदाज में बल्लेबाजी शुरुआत करी Ishan Kishan ने, निराशाजनक था क्योंकि चार गेंद में एक रन बनाकर आउट हुए। अर्शदीप सिंह ने जैसे इस मुकाबले के स्पेल की गेंदबाजी करी, पहली गेंद पर Ishan Kishan को चलता क्या कैच पकड़ी थी मैथ्यू शॉर्ट ने। फिर इसके बाद Cameron Green और रोहित शर्मा के बीच ताबड़तोड़ पार्टनरशिप होती नजर आई करीब छिहत्तर रन की, और इस पार्टनरशिप में खासियत ये थी कि दोनों ही छोर से चौके छक्के बरस रहे थे। खासकर रोहित शर्मा अलग फॉर्म में नजर आ रहे थे। सत्ताईस गेंद में चौवालीस रन बनाए थे रोहित शर्मा ने, चार चौके तीन छक्कों की बदौलत। लेकिन लियाम लिविंगस्टन को लेकर आए कप्तान सैम करन और विकेट चटका कर दिया लियाम लिविंगस्टन ने। कैच भी लिविंगस्टन ने ही पकड़ी थी, शानदार वो कैच थी। Cameron Green थे, Cameron Green ने अच्छी पारी खेली Suryakumar Yadav के साथ मिलकर। पहले यहां पर छिहत्तर रन की पार्टनरशिप रोहित शर्मा के साथ करते नजर आए। फिर उसके बाद हम सभी ने देखा किस तरीके से पिछहत्तर रन की पार्टनरशिप Suryakumar Yadav के साथ Cameron Green ने करी। तो ये खूबसूरत पारी थी, जिस तरीके से बल्लेबाजी थी, दोनों ही छोर से चौके छक्के बरस रहे थे। लेकिन Cameron Green तिरालीस गेंद में सड़सठ रन बनाकर आउट हुए, छह चौके तीन छक्कों की बदौलत। नैथन एलिस ने इनका विकेट चटकाया था, कैच पकड़ी थी सैम करन ने। एक सौ पचपन का इस बीच इनका स्ट्राइक रेट था Cameron Green का। लेकिन फिर देखा यहां पर जिस तरीके से सूर्यकुमार, जब Cameron Green का विकेट गिरा तब तक अच्छी कंडीशन में थी मुंबई इंडियंस की टीम। पंद्रह दशमलव तीन ओवर तक एक सौ उनसठ रन बन चुके थे और फिर यहां से दस रन प्रति ओवर करीब आसानी से बनाने थे जो बन सकते थे। Suryakumar Yadav का बल्ला खूब चला था, छब्बीस गेंद में सत्तावन रन की पारी Suryakumar Yadav ने सात चौके तीन छक्के की बदौलत खेली। लेकिन अर्शदीप सिंह ने इनका विकेट चटकाया, वो भी तब जब यहां पर अच्छी कंडीशन में टीम थी। अठारहवें ओवर की चौथी गेंद एक सौ अस्सी रन टीम का टारगेट हो चुका था। अब यहां से ज्यादा रन चेज नहीं था, तीस रन चेज करने थे, करीब तीस से इकतीस रन चेज करने थे। और देखा जाए लास्ट में ज्यादा कुछ नहीं, कम से कम अट्ठारह गेंद में छियालीस रन बनाने थे, लेकिन वो बन नहीं पाए। Tim David ने तेरह गेंद में पच्चीस रन बनाया। सबसे खास बात आखिरी ओवर पर आते सीधा, जो कि अर्शदीप सिंह का था। अर्शदीप सिंह के उस आखिरी ओवर में सोलह रन बनाने थे मुंबई इंडियंस की टीम को, लेकिन अर्शदीप सिंह ने पहली गेंद पर यहां पर डाली, Tim David ने सिंगल लिया, सामने Tilak Varma थे। Tilak Varma ने दूसरी गेंद पर यहां पर कहीं ना कहीं खाली करी, वाइड का इशारा था, रिव्यू लिया लेकिन वाइड नहीं मिली। फिर इसके बाद यहां पर चार गेंद में पंद्रह रन बनाने थे। फिर अगली गेंद पर अर्शदीप सिंह ने Tilak Varma को क्लीन बोल्ड किया और वो विकेट टूट गई, बीच की मिडल स्टंप टूट गया। फिर यहां पर जिस तरीके से चौथी गेंद यहां पर डालते नजर आए, फिर वहां पर एक और विकेट निहाल वधेरा जो कि सब्स्टिट्यूट यहां पर खिलाड़ी आए थे, उनका भी विकेट गिरता नजर आया। तो इस तरीके से दो बैक टू बैक विकेट गिराए, वो भी विकेट स्टंप तोड़कर, दोनों स्टंप मिडिल तोड़ते नजर आए थे। यहां पर पांचवी गेंद का सामना Jofra Archer ने किया जो कि एक सौ सैंतीस की स्पीड से थी, उस गेंद पर कोई रन नहीं आया। फिर आखिरी गेंद पर एक सिंगल आया। इस तरीके से तेरह रन से ये मुकाबला जीतती नजर आई यहां पर मुंबई इंडियंस के खिलाफ पंजाब किंग्स की टीम। मुकाबले के हीरो यहां पर तीन चार है। सैम करन ने अच्छी पारी खेली, अर्शदीप सिंह ने चार ओवर में उनतीस रन देकर चार विकेट चटकाए, चारों विकेट भारतीय मूल के खिलाड़ी के थे, निहाल वधेरा, Tilak Varma, ये सारे खिलाड़ी, और जिसमें Ishan Kishan और साथ ही साथ Suryakumar Yadav शामिल थे। एक एक विकेट यहां पर नेथन एलिस और लियाम लिविंगस्टन को भी मिलता नजर आया। जिस तरीके से यहां पर यह पंजाब किंग्स मुकाबला जीतती नजर आई, चर्चा हर तरफ हो रही है पॉइंट्स टेबल की, क्योंकि मुंबई इंडियंस की देखा जाए पॉइंट्स टेबल में सातवें नंबर पर आ गई तीन जीत तीन हार के साथ, और पंजाब किंग्स इसी जीत के साथ चार जीत जी, अभी तक चुकी है इस कहीं ना कहीं टूर्नामेंट में और पांचवें नंबर पर आ गई है। तो ये उनके लिए अच्छी बात है यहां पर देखा जाए तो। अब जिस तरीके से गेंदबाजी करी अर्शदीप सिंह ने, चर्चा उनको लेकर भी खूब हो रही है, क्योंकि अर्शदीप सिंह ने सात मैच में तेरह विकेट चटका दिए और पहले नंबर पर पर्पल कैप में आ चुके हैं इस मुकाबले में इतनी अच्छी शानदार गेंदबाजी करने के बाद। और जिस लिहाज से Cameron Green इस सीजन बल्लेबाजी कर रहे हैं, उनकी भी तारीफ खूब हो रही है, क्योंकि Cameron Green जिस, जिस अंदाज में बल्लेबाजी करने, चर्चा हर तरफ है। लेकिन मुंबई इंडियंस की तरफ से हाईएस्ट स्कोरर इस सीजन के Tilak Varma, जिन्होंने छह मैचों में दो सौ सत्रह रन बनाए और बारहवें नंबर पर नजर आ रहे हैं। और पंजाब किंग्स के लिए यहां पर अगर बात करें तो शिखर धवन, जिन्होंने चार मैच में दो सौ तैंतीस रन बनाए, लेकिन उसके बाद से मुकाबले में उतरते नजर नहीं आए, वरना ऑरेंज कैप उनके सर पर होती। कैसी लगी जानकारी? उम्मीद करते जानकारी पसंद आई होगी। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।